अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे कहते हैं बिलाल ज़फ़र। मैं अपनी फैमिली के साथ इमिग्रेट करके Canada आया हूँ। अपने चैनल पर सच्चे रिव्यूज़ देता हूँ और Canada के मेरिट्स और डीमेरिट्स दोनों ही बताता रहता हूँ। लोग बड़े हकीकत पर मबनी और दिलचस्प कमेंट्स करते हैं। तो एक कमेंट था कि बिलाल भाई, आप Canada में दिन गिन रहे हैं बस, शायद आप सिर्फ यहाँ पीआर लेने तक हैं, उसके बाद आप यहाँ से उड़न छू हो जाएंगे। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि क्या हम Canada में दिन पूरे कर रहे हैं, क्या हम उल्टी गिनती गिन रहे हैं, क्या सच है क्या नहीं, उन सब हकाइक के बावजूद जो पिछली वीडियोस में मैंने आपके साथ share किए। लेकिन एक दरख्वास्त है कि वीडियो को थम्ब्स अप दे दें, इसको share ज़रूर कीजिएगा और चैनल को subscribe कर लें। तो नाजरीन, बहुत दिलचस्प आपको मैं बात बताता हूँ जो मैं अपने ही तजर्बे से सीखा हूँ। जब मैं दुबई में काम करता था as a planning engineer, वहाँ मैं सुबह सात बजे जाता था और शाम के कभी छः बज जाते थे, कभी आठ बज जाते थे हमें। तो मैंने रियलाइज़ किया कि मेरी ज़िंदगी का एक बेशतर हिस्सा तो काम पर गुजर रहा है। मुझे पसंद है या नहीं पसंद है, इसके बगैर गुजारा नहीं है, मुझे ये करना ही है। तो मैंने ये किया कि अनलाइक बिफोर, जब मैं ये करता था कि काम पर तो मजबूरी के तहत जाता था, बस वापस आकर जो एक्टिविटीज़ मेरी होती थी उनमें दिल लगता था मेरा, लेकिन वो तो बहुत छोटा सा पीरियड होता है। जैसे वापस मैं आया सात बजे, सात बजे से लेके बमुश्किल ग्यारह बजे तक, क्योंकि मुझे जल्दी सोना है। चार घंटे में आप चौबीस घंटे में से क्या जी लेंगे? तो मैंने रियलाइज़ किया ज़िंदगी गुजारने का ये तरीका नहीं है, मुझे लेना चाहिए ज़िंदगी को as it comes to me. रात आती है तो सुबह भी आती है, सुबह आती है तो रात भी आती है। मैंने फिर ये किया कि बजाय पैकेट्स में जीने के, यानी वापस आकर जो चार घंटे हैं उन्हीं में मैं जीऊँगा, मैंने वो सब कुछ करना शुरू कर दिया वर्क प्लेस पर <clears throat> जिन चीज़ों में मेरा दिल लगता था, और अपने आप को पूरी तरह से मैंने इक्विप कर लिया। मतलब मिसाल के तौर पे मेरा दिल किन चीज़ों में लगता था, मेरा दिल लगता था कि वर्क लाइफ बैलेंस हो, उसको मैं ऐसे डिफाइन करता था कि मेरे पास कम से कम इतना वक्त हो कि मैं रिफ्लेक्ट कर सकूं कि क्या मैं जो कर रहा हूं उसमें मैं खुश हूं या नहीं। दूसरा ये कि मैं अपने पसंद की मूवीज़ या वीडियोज़ या लेक्चर्स देख सकूं इंटरनेट पर। तीसरा ये कि वो सारी चीज़ें जो मैं खाना चाहता हूँ उनसे मैं महरूम इसलिए ना रहूँ क्योंकि मैं काम पर हूँ। तो मैंने अपने साथ वो सारी चीज़ें लेकर जाना शुरू कर दी। मोबाइल मेरे पास होता था, वीडियो स्ट्रीमिंग मैं कर सकता था काम करने के साथ साथ भी, ईयरफोन्स लगाए लेक्चर्स सुन रहा हूँ या मूवी सुन रहा हूँ या गाने सुन रहा हूँ, जो भी मैंने करना है।
अपने साथ इतना सा मेरा बैग होता था, उसमें शहद से लेकर इंजीर, खजूर से लेकर इलायची, अदरक का paste, cream cheese, chilli sauce, ketchup, हर वो चीज़ जो हम काम पर होते हैं तो हमें दस्तयाब नहीं होती, हमें उनके बगैर गुजारे करने पड़ते हैं, वो मैं छोटे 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 डब्बियां बनाकर वो मिलती हैं वहां से वन दिरहम शॉप से मिल जाती थी। इतनी इतनी सी प्लास्टिक की डब्बी होती थी, ऊपर स्किन कलर का ढक्कन होता था। छोटी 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 डब्बियां, छोटी छोटी डब्बियों में मैंने बहुत कुछ साथ में लेकर जाना शुरू कर दिया। इतना सा मेरा बैग होता था और उसमें दुनिया जहान की चीजें होती थी। यहां तक कि मॉइस्चराइजर भी मेरे पास है, टिश्यू पेपर भी मेरे पास है। कभी अगर मुझे लगता है स्किन ड्राई हो रही है, मतलब किसी तरह से मुझे ये ना महसूस हो कि मैं महरूम हुआ हुआ हूं अगर मैं काम पर हूं तो मैं हर वो चीज कर सकूं, हर वो चीज मेरे पास हो, हर वो चीज मैं खा सकूं जो अगर मैं काम पर ना होता तो मैं खाता। मुझे याद है मैं अल गुरैर सेंटर से अपने साथ चिली फिश लेकर जाता था, वो जो सॉसी सी नहीं होती, रेड सी सॉस में लिपटी हुई इस तरह की और डीप फ्राइड और बड़े मज़े की, साथ में उसके वो होते हैं शिमला मिर्च, वो मैं लेकर जाता था साथ में। कभी आ, आ, पुलाव ले गया, कभी ट्यूना फिश ले गया। अपना हर मील प्लान करके बिल्कुल वैसे ही जैसे मैं घर पर होता तो मैं करता, मैं अपने साथ लेकर जाता था ताकि मैं वहां पर जाकर कोई महरूमी महसूस ना करूं। और मेरी ये चीज़ देखने वालों को भी पसंद आती थी, अक्सर मैं उनके साथ शेयर भी करता था, लेकिन वो इम्प्रेस होते थे। यहाँ तक कि मेरे पास अपना ग्रिलर भी होता था काम पर। अगर मेरा दिल कर रहा है मैं फ्रेश पीनट बटर सैंडविचेस खाना चाहूँ मल्टीग्रेन ब्राउन ब्रेड में, तो मेरे पास मेरा ग्रिलर भी है, तो मैं उसी वक्त ताज़े ताज़े सैंडविचेस बनाता था। थोड़ा सा इंटिमिडेटिंग शायद होता होगा दूसरों के लिए, बिकॉज उसकी ब्यूटीफुल स्मेल वाफ्ट करती थी हवा में से और दूसरों के भी नॉस्ट्रिल्स में जाती थी, उनका भी दिल करता था। लेकिन मैं अपने साथ रखता था जो कुछ मुझे चाहिए होता था। तो मैं वहां से ये चीज़ सीख गया कि ज़िंदगी गुजारने का ये तरीका नहीं है कि आप इंतज़ार करते रहें वीकेंड का, कि आप इंतज़ार करते रहें काम से छुटने का। ज़िंदगी जीने का ये नाम है, तरीका ये है कि जिस पल में आप हैं उसमें आप अपना बेस्ट दें, फिर चाहे आप घर पर हैं, चाहे आप बाहर गए हुए हैं, चाहे आप काम पर हैं। इसी तरीके से भी ये एक Canada है जिसमें बहुत सी चीज़ें हमारी मर्जी के खिलाफ हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो ये बहुत सी चीज़ें Pakistan में भी आपकी मर्जी के खिलाफ होती हैं। Pakistan में क्या आप फारिग बैठे रहते हैं? शायद पहले बैठे रहना आप अफोर्ड कर सकते थे, लेकिन अब Pakistan जितना महंगा हो चुका है, ये इजी नहीं रहा कि एक कुंबा, जैसे पहले कुंबे के कुंबे फारिग बैठते थे, कोई एक कद की सोर्स ऑफ इनकम होती थी तो पूरे लोग बआसानी उसमें पलते रहते थे, गुजारा करते रहते थे। अब Pakistan में भी कॉस्ट ऑफ लिविंग जिस हद तक इंक्रीज हो चुका है, आप ऐसे इमेजिन नहीं कर सकते कि आपके पास जब तक एक तगड़ी सोर्स ऑफ इनकम ना हो, आप रेगुलर बेसिस पर पैसे स्पेशली डॉलर ना कमा रहे हो, तो Pakistan में एक आप भरपूर जिंदगी गुजार सकेंगे फाइनेंशियली। नो, अब ऐसा नहीं रहा। बिल्स इतने ज्यादा हो गए हैं, ग्रोसरी इतनी एक्सपेंसिव हो गई है, आप कैसे मैनेज करेंगे? तो ये कहना कि Canada में मसाइल है तो Pakistan में everything was hunky dory, well for me, for us शायद था भी ऐसा कि हमारा एक ख्वाबों का सा लाइफस्टाइल था, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह जॉब करने की कभी ज़रूरत नहीं पड़ी, तो सारा टाइम होता था अपने पास। लेकिन वो सारा टाइम भी अगर आपको मिल जाए तो क्या आप सब कुछ पा लेते हैं? क्या ज़िंदगी में फरागत ही सब कुछ है? क्या आपको वही चाहिए होता है? नहीं, इंसान को सेंस ऑफ अचीवमेंट चाहिए होती है। मुसलसल खुश रहने के लिए ग्रोथ की सेंस चाहिए होती है कि आप किसी ना किसी तरीके से ग्रो कर रहे हैं, पॉलिश हो रहे हैं, मच्योर हो रहे हैं, आप स्ट्रोंग हो रहे हैं फाइनेंशियली, इमोशनली। वो चीज़ कम से कम मुझे वो चीज़ खुशी देती है। अब ऐसे ही है जैसे स्कूल में जब हम जाते थे तो जब हम रेगुलर स्कूल जा रहे होते थे हमें इंतजार होता था गर्मियों की छुट्टियों का, फिर जब गर्मियों की छुट्टियां आ जाती थी फिर हमें स्कूल जाने का इंतजार होता था। तो इंसान को कांस्टेंट चेंज चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपको बस फरागत मिल जाएगी। इवन अगर आपका एक स्टेबल सोर्स ऑफ इनकम है, आपके पास आता जा रहा है, जैसे हमारा केस था, तो बस आपके पास सब कुछ है और बस you want nothing more in life. कुछ था ही तो हम लोग यहाँ पर आए ना, हालांकि हम, हमारा माशाल्लाह ख्वाबों जैसा लाइफस्टाइल था। तो कहने का मकसद ये है कि हमारा केस तो फिर भी बहुत मुख्तलिफ था, लोगों के लिए इतना आसान नहीं होता। लोगों को Pakistan में भी सुबह उठकर जाना होता है, शाम को वापस आना होता है, और कई को तो रात को वापस आना होता है, और फिर भी वो बेचारे क्या जिंदगी गुजारते हैं कि आपकी अच्छी से अच्छी भी तनख्वाह होगी, अगर आप फर्ज करें सवा लाख रुपया कमा रहे हैं पर मंथ, तो आपके ख्याल में अगर आपका एक चार बंदों का की फैमिली है तो सवा लाख रुपए में आप आजकल कुछ जोड़ सकते हैं पर मंथ? कम से कम हमारा जैसा लाइफस्टाइल था, जैसा रहना सहना <coughs> या हमारा घूमना फिरना या खाना पीना था, उसमें तो हमारा सवा लाख हम लोगों को पूरा नहीं होता था। तो आप ये नहीं सोच सकते आप Pakistan में भी रहते हुए कि सब कुछ आसान है अगर Canada में मुश्किल है। हाँ, ये ज़रूर है कि माहौल ऐसा है कि अगर आप दीन पर चलते हैं तो आपको अप्रिशिएट किया जाता है। This is maybe the only difference. वरना अगर ये मैं कहूँ कि लोग कैरेक्टर वाइज Canada से बेहतर है तो एक जनरल मैं बात कर रहा हूँ, डेफिनेटली कुछ लोग बहुत अच्छे हैं, जनरली ऐसा नहीं है। कोई वहां पर कोई दीनी माहौल नहीं है। जितना दिखावा, जितना मटीरियलिज्म, जितनी मुनाफ्कत पाकिस्तानी लोगों में है इस वक्त, शायद मैंने Canada में भी आकर ऑब्जर्व नहीं की। तो मैं Canada को क्यों बुरा कहूं? Canada ने क्या बुरा किया है मेरे साथ? Canada में ये खराबी है कि यहाँ पर जगह जगह पर मस्जिद नहीं होती, तो ठीक है, नमाज अल्लाह ताला के लिए है। क्या पता मैं घर पे नमाज पढ़ता हूँ तो मुझे अल्लाह ताला उस उतना ही सवाब दे दे जितना कि कोई जितना मैं मस्जिद जाकर पढ़ता था, क्योंकि अल्लाह ताला जानता है मैं नहीं जा सकता। मैं Canada को इसलिए बुरा समझूं क्योंकि यहाँ पर पब्लिक स्कूल्स हैं जिनमें एल जी बी टी करिकुलम है, तो ठीक है हमारी इस्लामिक आइडियोलॉजी के साथ वो मैच नहीं करता, तो मेरे पास चॉइस है, मैं पब्लिक स्कूल से उठाकर अपनी बच्ची को प्राइवेट स्कूल में डाल सकता हूँ, मैं इस्लामिक स्कूल में डाल सकता हूँ, हर चीज़ का ऑल्टरनेटिव है और कोई इतने आउट ऑफ रेंज नहीं है वो स्कूल्स भी आपके। मतलब मैं अपनी बात करूं, मेरी एक बच्ची का बमुश्किल माहाना तीन सौ डॉलर खर्चा हो जाएगा अगर मैं उसको इस्लामिक स्कूल में भेज दूं। तो हर वो चीज़ जिस <clears throat> की मैंने पिछली वीडियोस में आपको बताया है कि हाँ ये मसला है, यहाँ ये मसला है, उन सब का तोड़ है। विंटर्स हैं तो आज का ही मेरा शॉर्ट देख ले, कोई ऐसा भयानक विंटर नहीं है यहाँ का, ठीक है तीन महीने होते हैं उनमें शदीद बर्फबारी होती है, तो आप लेयरिंग करके बाहर निकले, आप बहुत ज्यादा बाहर ना निकले, हर चीज का तोड़ है। तो Canada ने मेरे साथ कुछ बुरा नहीं किया कि मैं Canada को बुरा कहूं। हम माशाल्लाह, हमें अगर मेडिकल हेल्प की जरूरत होती है, हमें सेम डे अपॉइंटमेंट्स मिलती हैं और जैसा हमें ट्रीटमेंट मिलता है यहाँ वैसा हम Pakistan में खरीद नहीं सकते थे। वो और बात है कि हाँ हम फिर भी प्रेफर करेंगे, अगर हमें चॉइस दी जाए कि कैनेडियन और पाकिस्तानी मेडिकल केयर सिस्टम में से आप क्या चूज करेंगे, तो मैं कहूँगा कि पाकिस्तानी, क्योंकि कभी भी आप गए हमें अपॉइंटमेंट भी नहीं लेनी, पैसे दिए या नहीं दिए, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में चले गए, थोड़ा वेट कर लिया, लेकिन अच्छा ट्रीटमेंट मिल जाता था वहां भी। लेकिन Canada भी बहुत जबरदस्त है। मतलब अभी मुझे ये नमूनिया था तो उन्होंने मुझे इनहेलर इनहेलर लिख कर दिया। एक तो मुझे सेम डे अपॉइंटमेंट्स मिली, मुझे इनहेलर लिख कर दिया, मुझे उससे पहले एंटीबायोटिक लिख कर दी, और फिर मुझे बताया कि आप दो हफ्ते के बाद आए, आपका चेस्ट चेस्ट एक्सरे होगा। और पहले मेरे ब्लड टेस्ट हुए थे सारे फ्री, और वो कह रहे हैं कि हाँ ठीक है, आपका कोलेस्ट्रॉल थोड़ा सा ज्यादा था, आप फाइव मंथ्स के बाद फिर वो सारे ब्लड टेस्ट कराएं, वो भी फ्री होंगे मेरे। और ये जो इनहेलर है या एंटीबायोटिक्स हैं, इनके पैसे थे, लेकिन again insurance is there to cover its cost. अभी तीन महीने हुए हैं मेरी जॉब शुरू किए हुए, तो इंशाल्लाह कोई दिन होगा कि बस अब आ, मेरी इंश्योरेंस शुरू हो जाएगी, तो आ, मुझे उनके लिए भी पे नहीं करना पड़ेगा। मेडिकल चेकअप तो वैसे ही फ्री है, एडल्ट्स की दवाइयों के पे करने पड़ते हैं, लेकिन कोई ना कोई आपकी इंश्योरेंस हो जाती है, आपने खुद बाय की होती है या आपके काम से आप स्पॉन्सर हो जाते हैं, तो वो भी आपके लिए फ्री हो जाता है।
तो क्या खराबी की है Canada ने अदर देन दैट कि ठीक है यहाँ पर हमें तन्हाई है कि हमारे अपने लोग नहीं है यहाँ पे, जिसका कोई मुतबादिल नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ उसमें Canada का कोई कसूर नहीं है। ऐसा ही होता अगर हम Pakistan में भी किसी और शहर में रह रहे होते, मतलब हमारे माँ बाप या सास ससुर या बहन भाई सब जिस शहर में हैं, एज लॉन्ग एज आप उस शहर में नहीं है या आप फ्रीक्वेंटली वहां उनसे मिलने नहीं जा सकते, तो चाहे आप Canada हैं, चाहे आपके घर वाले अगर इस्लामाबाद में हैं तो आप बहावलपुर में रहते हैं, आपके लिए सेम चीज है, आपके लिए तन्हाई है। ऐसा नहीं है कि वहां पर सब देसी लोग हैं तो आप, मैं तो कहता हूं जितने ये देसी लोग हैं इनमें ज्यादा घुलने मिलने की बजाय आपको थोड़ा सा अपने गिर्द एक शील्ड रखनी चाहिए, क्योंकि आजकल जिस किस्म के लोग हो गए हैं, you can not be so approachable and transparent, क्योंकि लोग इतने तेज हैं कि आपको बेच खाएंगे, आपका फायदा उठाने की कोशिश करेंगे। तो मेरे जैसा बंदा, मैं खुद ही नहीं पसंद करूंगा कि मैं बहुत ज्यादा अप्रोचेबल रहूं या बहुत ज्यादा घुलूं मिलूं, बी it Canada और Pakistan. तो बात सेम है, बात यह है कि जब आप डेली बेसिस पर उन लोगों से नहीं मिल सकते जिनसे आप मिलना पसंद करेंगे, जिनसे मिलने से आपकी जिंदगी में फर्क पड़ता है, तो फिर Canada हो या Pakistan हो सब एक जैसा है, या दुबई हो, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। तो Canada का कहीं पर भी मुझे कसूर नजर नहीं आ रहा कि मैं कहूं कि Canada बुरा है, हम उल्टी गिनती, हम क्यों उल्टी गिनती गिन रहे हैं भाई? क्या हमारा पीआर का टाइम पूरा हो जाएगा उसके बाद हम निकल के क्या आ, खट लेंगे दुनिया से? क्या मैं मैं क्यों दुबई जाने के बारे में सोचता रहूं कि बस मेरी पीआर पूरी होगी उसके बाद मैं दुबई भागूंगा, मैं कैसे भी करके यहां से। दुबई में क्या, दुबई है सिंगल लोगों के लिए जो वहां पर बेड स्पेसेस में रहकर पैसा बचा सकते हैं। मेरा कुलीग दुबई से आया है, अपने बच्चे के एक साल के दुबई में वो एटी थाउजेंड दिरहम्स पे करता था स्कूल के। मेरी दो बच्चियां हैं और Canada दुबई में इस वक्त जो एक स्टूडियो अपार्टमेंट है, उस वक्त जब मैं रहता था वहां 2018 में 5500 का मिलता था दिरहम्स का, अब हो सकता है 7500 दिरहम्स का मिलता हो। तनख्वाहें वहां पर क्या है? उस वक्त एवरेज तनख्वाह होती थी सिक्स थाउजेंड दिरहम्स, अभी शायद बहुत तीर हो गया होगा तो दस हजार दिरहम हो गई होगी। तो मैं क्यों सोचूं कि मैं भागूंगा दुबई, वो टैक्स फ्री हेवन है, वहां पर हमारी बहुत बचत होगी, बहुत पैसे जुड़ जाएंगे। मैं माशाल्लाह जिंदगी में जुड़े हुए पैसे देख चुका हूं और मैं लॉसेस भी देख चुका हूं, और मैं अपने गुजरे हुए दिनों से यह सीखा हूं कि वक्त वो है जो आपने गुजरते वक्त में जी लिया, या तो आपने <coughs> अपने ऊपर वो पैसे स्पेंड किए, आपने खुलकर एंजॉय किया, या आपने दूसरों की मदद की, आपने किसी की लाइफ इजी की, आपने सदका खैरात कर दिया, वो पैसे आपके काम के हैं। जो पैसे आपके प्लॉट्स में पड़े हुए हैं, जो पैसे आपके बैंक्स में पड़े हुए हैं, वो पैसे आप नहीं जानते आपको नसीब भी होंगे या नहीं, आप उनको यूज किए बगैर मर जाएंगे या आपसे वो हथिया लिए जाएंगे या लॉस हो जाएगा आपका। तो क्यों इंसान पैसे जोड़ने की खातिर और इस तरह के मूव्स ले, उल्टी गिनती गिनता रहे कि भाई पीआर का इंतजार है, पीआर तो खैर है मेरे पास, मतलब कि सिटीजनशिप का इंतजार है और उसके बाद मैं यहाँ से मूव आउट कर जाऊंगा। और स्पेशली एक फैमिली वाला बंदा जो एक अच्छा लाइफस्टाइल जीने में बिलीव करता है, क्योंकि ऐसे लोग होते हैं जो ये करते हैं कि खुद एक जगह रह गए, वहां से अच्छी इनकम आ रही है और बाकी सारी फैमिली को भेज दिया बैक होम, क्योंकि वहां पर कॉस्ट ऑफ लिविंग कम है, तो यहाँ से दिरहम या दिनार या रियाल या डॉलर्स कमाते रहे महीने के महीने, अकेले रहे और फैमिली को ट्रांसफर करते रहे पैसे। आपकी फैमिली यूज टू, टू हो जाती है आपके बगैर जीने में, और आप भी हिल जाते हैं उनके बगैर जीने में। और ये एक लाइफस्टाइल ऐसा है कि अपनी ताकत की उम्र पूरी करने के बाद जब आप वापस जाते हैं उन लोगों में, तो वो लोग आपको एक्सेप्ट नहीं कर सकते, क्योंकि बच्चे सोचते हैं कि जब हमें आपकी ज़रूरत थी उस वक्त आप हमारे साथ नहीं थे, अब आप के बगैर जब हम पल गए, बड़े हो गए, हमने अपनी प्रेफरेंसेस सेट कर ली लाइफ में, सडनली एक बंदा आता है और हमें बताता है कि ये चीज़ गलत है, वो चीज़ सही है। वो बंदा जो बाहर एटीएम बना होता है, उन लोगों के लिए पैसे कमा रहा होता है, वो अपनी कदरों कीमत खो देता है अपनी ही फैमिली में। और अगर दुनिया ने तो, दुनिया तो है ही मतलब परस्त, अगर आपके घर में भी आपकी इज्जत नहीं है तो फिर आप बहुत घाटे में हैं, या आपने <coughs> जो अपने लिए प्रेफरेंसेस सेट की या जो राउट इख्तियार किया आपने जिंदगी में, वो आपको बड़े ही एक बुरे ठिकाने पर लेकर आया। तो मैं बिलीव करता हूं इस चीज में कि जो वक्त गुजर रहा है उसमें थैंकफुल रहा जाए, अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया जाए। अल्लाह ताला ने बहुत लोगों से अच्छा रखा है, और मैं तो खाली ये नहीं कह सकता कि बहुत लोगों से अच्छा रखा है, क्योंकि मुझे तो अल्लाह ताला ने शायद हमेशा एक, मतलब कि लिटरली कहने की बात नहीं है, आप लोग भी शायद महसूस करते होंगे माशाल्लाह, जैसे थाली में सजी हुई चीजें मुझे मिल जाती हैं। इवन अभी ये जो जॉब मैं कर रहा हूं, जिसमें माशाल्लाह मैं इतनी अच्छी इनकम कर रहा हूं, ये जॉब्स मिलना भी लोगों के लिए इतना इजी नहीं है। और ये जॉब शुरू में करनी मेरे लिए बहुत मुश्किल थी, अपने कंफर्ट जोन से निकलना, नए किस्म का काम सीखना। अब मुझे हलवा लगता है माशाल्लाह। तो ये एक बहुत ही बड़ा चेंज है। Anything that does not break you और kill you only makes you strong. तो यही चीज मैं सीखता हूं Canada से भी, जॉब से भी, हर चीज से। और मैं पहले ऐसे करता था कि मैं वीकेंड्स का इंतजार करता रहता था कि बस वीकेंड आएगा तो मैं जीऊंगा, दो दिन की जिंदगी है, उसके बाद फिर वही चक्की की तरह पिसना है। ये it's all a matter of perspective. Stop thinking like this कि आपको एक चक्की में आप पिस रहे हैं, चक्की में आप पिस रहे हैं। इस तरह सोचेंगे ना आप वाकई ऐसा ही महसूस करेंगे। आप चक्की में नहीं पिस रहे, आप अपना टाइम स्पेंड करें तो अगला आपको इतने पैसे दे रहा है जितने आप सोच भी नहीं सकते।
तो आपको आपके वक्त की कीमत मिल रही है, उस कीमत से आपके सारे खर्चे पूरे हो रहे हैं, आपके ऐश और इशरत पूरे हो रहे हैं। तो क्यों ऐसे सोचना कि चक्की में पिस रहा हूं, चक्की में पिस रहा हूं, नहीं पीसूंगा चक्की में, घर में बैठ जाऊंगा तो क्या हो जाएगा? एक दिन ठीक है नींद पूरी हो जाएगी, दूसरे दिन अपने सारे फेवरेट शोज और मूवीज देख लूंगा, तीसरे दिन डिप्रेशन, क्योंकि अखराजात तो नहीं रुकते। आपने अपनी जिंदगी गुजारने के लिए एक सर्टेन स्टैंडर्ड सेट किया हुआ है, आप उस पर भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते, <clears throat> आप अपने खाने पीने की क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते, आप अपनी लग्जरीज में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते। दूसरी तरफ आप कहते हैं कि मुझे काम ना करना पड़े, तो मैं समझता हूं कि ये सिर्फ एक काम चोरी का एटीट्यूड है जो अगर Canada से हम निकल भी गए, अगर मैं इस तरह की सोच रखता हूं तो दुनिया में कहीं भी गया तो मैं तंग ही रहूंगा। तो काम से आप जी कभी भी नहीं चुरा सकते। बूढ़े होने, जब तक इंसान इस धरती पर है, इस दुनिया में है, किसी ना किसी मेहनत में उसको जुटे ही रहना है, और अगर वो नहीं करेगा वो तो वो नाकारा हो जाएगा, वो बेकार हो जाएगा और उसकी सेल्फ एस्टीम लो हो जाएगी। अपनी ही नजर में, दुनिया की नजर में भी वो अपनी कदरों कीमत खो देता है। तो मेहनत हर जगह करनी पड़ती है। मुझे नहीं समझ आती कि मैं क्यों Canada को ब्लेम करूं, कि मैं कहूं कि Canada is bad for this reason, Canada is bad for that reason. अगर Canada में जो खराबियां हैं, Pakistan उनसे आरी नहीं है, Pakistan में उनसे शायद चार गुना ज्यादा खराबियां हैं। आखिर रीजंस थी कि अपना शाहाना लाइफस्टाइल छोड़कर भी हम लोग Canada आए, और we are not the only ones, we are not fools. हम तो शायद उतने अमीर भी नहीं थे लोगों के, मैं जानता हूं ऐसे लोगों को इस्लामाबाद में अबू धाबी टावर्स में उनका अपना पूरा अपार्टमेंट था और दो तीन अपार्टमेंट्स और वैसे उनके रेंट पे लगे हुए थे, और वो बंदा पीआर लेके Canada आ रहा था। उस वक्त मैं सोचता था भाई आपको किस चीज का मसला, आप क्यों ऐसा कर रहे हैं, आपको अब Canada में क्या जॉब होगी? कहते हैं नहीं। आपने सोचा है वहां पर क्या होगा? कहते हैं यही तो देखना है, ये तो पता चलेगा वहां पर जाकर। भाई आप जाना क्यों चाह रहे हैं, आप इतने वेल सेटल्ड हैं यहाँ पे। तो <clears throat> वो लोग जो उतने वेल सेटल्ड होते हैं उन्होंने घाट घाट का पानी पिया होता है, उन्होंने धूप में बाल सफेद किए होते हैं, मतलब वो उन्होंने एवी एक अनइंफॉर्म्ड डिसीजन नहीं लेते लोग Canada आने का या बाहर मूव आउट करने का। मैं तो बड़ा सीधा साधा सा बंदा हूं, लोगों ने सत्तर कौवे खाए होते हैं और फिर वो इस डिसीजन पर पहुंचते हैं कि अगर उनको मौका हाथ लगे तो वो बाहर आए। तो हमारे पास ये एक मौका था जो हम अवेल ना करते तो जिंदगी में कभी दोबारा मिलना नहीं था।
और एक बार आ गए हैं तो अब कम अज कम अपना सिटीजनशिप लेंगे इंशाल्लाह, और फिर तब तक भी देखेंगे how life unfolds, will take it one day at a time. जिंदगी को ऐसे लेंगे जैसे जिंदगी आती है, जैसे अल्लाह ताला ने मुकद्दर में लिखा है इंशाल्लाह, और भरपूर जीने की कोशिश करेंगे। तो मैं अब पैकेट्स में नहीं जीता, मैं वीकेंड्स पर नहीं जीता, या मैं सिर्फ वापस आकर नहीं जीता, बल्कि मैंने वो सारी चीज़ें यहाँ पर भी काम पर करना शुरू कर दी जो मैं दुबई में करता था, to live a fuller lifestyle, to equip myself with things जो मुझे पसंद है हर हिसाब से। और बस शुक्र करें अल्लाह ताला का, सेहत है, जवानी है, पैसे की कमी नहीं है, कोई बीमारी नहीं है। फिर भी इंसान सोचता नहीं मैं चक्की में पिस रहा हूं, मैं पिस रहा हूं, मैं पिस रहा हूं, मैं अकेला, मैं तन्हा, आए सर्दी सर्दी। तो माजरत के साथ ऐसे बंदे को मैं कहूंगा बकवास बंद करो अपनी। तो बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है, आप मेरे व्यूज से इत्तेफाक करते हैं, इख्तलाफ रखते हैं, आ, मेरे ऑनेस्ट ओपिनियन के साथ, जेन्युइन राय के साथ ज़रूर बताइएगा। फिर आपको मैं Canada आने के तरीके भी इंशाल्लाह आगे आने वाली वीडियोस में बताता रहूँगा, यहाँ के जॉब मिलने के तरीके भी बताऊंगा, Pakistan में बैठे हुए आप कैसे Canada में जॉब ढूंढ सकते हैं, दुनिया भर से कैसे आप Canada आ सकते हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में भी वीडियोस बनने वाली हैं। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।